दोस्तों, इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच खेला गया टी ट्वेंटी और ओडीआई में शानदार प्रदर्शन की वजह से Riyan parag को दिया जाएगा एक बहुत बड़ा सम्मान। जी हां, Riyan parag का तकदीर इस समय बदल गया है। Riyan parag का अच्छे दिन आ गए हैं। जी हां दोस्तों, BCCI की तरफ से Riyan parag को मिलेगा सम्मान। BCCI किस तरह से Riyan parag को सम्मानित करते हैं, ये देखने वाली बात होगी। दोस्तों, ऐसा ही नया नया खबरों के लिए हमारी चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और आगे बढ़ने के लिए मौका दीजिए। दोस्तों, आप सबको सबसे पहले ये बता देता हूं कि भारत और श्रीलंका के बीच तीन टी ट्वेंटी और तीन ओडीआई मैच खेला गया। टी ट्वेंटी का सीरीज तो भारतीय टीम ने जीत लिया, लेकिन ओडीआई सीरीज में भारत को मिला हार। दोस्तों, भले ही TeamIndia ने ओडीआई में खराब खेल खेला, लेकिन टी ट्वेंटी में बहुत ही बेहतरीन खेल का प्रदर्शन किया था TeamIndia ने। और दोस्तों, मौजूदा समय में TeamIndia टी ट्वेंटी में विश्व चैंपियन है, लेकिन हमारी असम की राइनो Riyan parag टी ट्वेंटी और ओडीआई दोनों सीरीज में ही कमाल कर दिया, धमाल कर दिया, दो तीफार के रुमाल कर दिया। हालांकि Riyan parag ने तो बल्लेबाजी में कुछ कमाल नहीं कर पाए, लेकिन गेंदबाजी में उन्होंने टी ट्वेंटी हो या फिर ओडीआई दोनों में ही शानदार गेंदबाजी करके दिखाए। जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं, श्रीलंका के खिलाफ पहला टी ट्वेंटी में Riyan parag ने लिए थे तीन विकेट। दूसरा मैच में उनको गेंदबाजी दिया गया और तीसरा मैच में भी उन्हें गेंदबाजी दिया गया। दूसरा और तीसरा टी ट्वेंटी में Riyan parag को विकेट तो नहीं मिला, लेकिन शानदार गेंदबाजी उन्होंने करके दिए। दोस्तों, श्रीलंका के खिलाफ आखिरी ओडीआई में Riyan parag को मौका मिला और वहां भी उन्होंने तीन विकेट चटकाए। हालांकि ओडीआई की एक मैच में Riyan parag अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे, आते ही पहला ही गेम पर चौका लगाया था, सिंगल ले रहे थे, लेकिन एक गेम, एक गेम जो Riyan parag ने छोड़ दिया था वो जाकर सीधा स्टंप पर टकराए और अपना विकेट गंवाए। Riyan parag के पास एक बहुत अच्छा मौका था। Riyan parag इस मैच में अर्धशतक या फिर शतक लगाकर हीरो बन सकते थे, भारत की जनता के दिल जीत सकते थे, लेकिन यह बहुत बड़ा मौका Riyan parag ने गंवा दिए। और दोस्तों, Riyan parag की शानदार गेंदबाजी की वजह से Riyan parag को BCCI इस समय बहुत बड़ा सम्मान देने जा रही है। जी हां दोस्तों, बहुत बड़ा न्यूज मैं आप लोगों को देने वाला हूं। BCCI की जो Central Contract है वहां पर Riyan parag का नाम लिखा जाएगा। ये असम के लिए बहुत बड़ा न्यूज है। हम असम के लोग इस बात पर खुशियां मना सकते हैं। पूरा असम में पटाखा फोड़ना चाहिए, खुशियां जाहिर करना चाहिए, क्योंकि असम की एक बंदा, सिर्फ एक बंदा ही गई है TeamIndia में और उन्होंने टी ट्वेंटी में या फिर ओडीआई में अपना जगह कायम कर लिए है। और दोस्तों, BCCI की Central Contract में भी अपना नाम लिख लिया है। इसी वजह से दोस्तों, इसी खुशी में दोस्तों आप लोग पार्टी कीजिए, खुशियां मनाइए।
दोस्तों, BCCI का एक रूल होता है, जो खिलाड़ी अच्छा खेल खेलता है उन्हें BCCI की Central Contract में लिया जाता है। लेकिन जो नया खिलाड़ी TeamIndia में आती है उनके लिए एक नियम होता है कि आपको 10 टी ट्वेंटी मैच खेलना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको Central Contract में जगह मिलेगा। लेकिन दोस्तों, TeamIndia में जो नया खिलाड़ी आती है उनके लिए एक नया नियम होता है, टी ट्वेंटी में अगर कम से कम 10 मैच खेलती है तभी आपको BCCI की Central Contract में जगह मिलेगा। और दोस्तों, इस तरह से किसी नया खिलाड़ी को सबसे पहले सी ग्रेड में शामिल किया जाता है। सी ग्रेड में रहने वाला वही खिलाड़ी अगर TeamIndia के लिए अच्छा प्रदर्शन करता रहता है तो वो बी ग्रेड में पहुंच जाते हैं और उसके बाद ए ग्रेड और उसके बाद ए प्लस में पहुंच जाती है, जो कि सबसे प्रीमियम खिलाड़ी होता है। लेकिन दोस्तों, हमारे लिए सबसे खुशी की बात यह है कि Riyan parag को BCCI की तरफ से Central Contract का सैलरी मिलने वाला है। दोस्तों, सबसे पहले Riyan parag BCCI की Central Contract में सी कैटेगरी में शामिल होंगे और उन्हें मिलेगा 1 करोड़ रुपया। अगर Riyan parag अपना प्रदर्शन कायम रखते हैं, अच्छा प्रदर्शन करते हैं, तो लगातार उनकी सैलरी बढ़ते ही जाएंगे। और दोस्तों, सबसे खुशी की बात यह है कि BCCI Riyan parag को कंटिन्यू करेंगे, चाहे ओडीआई हो या फिर टी ट्वेंटी। दोस्तों, ऑलराउंडर Riyan parag ने तो गेंदबाजी से अपना कमाल दिखा दिया, लेकिन अभी भी Riyan parag को बल्लेबाजी में अपना कमाल दिखाना बाकी है। हम जानते हैं Riyan parag की काबिलियत, हम जानते हैं कि Riyan parag में टैलेंट है, लेकिन वो काबिलियत उन्हें इंटरनेशनल क्रिकेट में साबित करके दिखाना पड़ेगा। एक लंबा इनिंग्स जब खेलेंगे तभी उनका टैलेंट साबित होगा इंटरनेशनल क्रिकेट में। हालांकि Riyan parag की डोमेस्टिक प्रदर्शन और आईपीएल की प्रदर्शन के बलबूते पर ही TeamIndia में लिया गया, लेकिन दोस्तों इंटरनेशनल क्रिकेट में Riyan parag को बल्लेबाजी करके दिखाना पड़ेगा। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या TeamIndia Riyan parag को कंटिन्यू करेंगे? अगर TeamIndia Riyan parag को कंटिन्यू करते हैं तो क्या Riyan parag अपने आप को बल्लेबाजी में और गेंदबाजी में साबित कर पाएगा? कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।